हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Shadab Graphics में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन में Passport का Status चेक कर सकते हैं। जी हां फ्रेंड्स, अगर आपने अपना नया Passport अप्लाई किया है या फिर अपने Passport को रिन्यूअल कराया है और आप उसका Status चेक करना चाहते हैं तो आप किस तरीके से कर सकते हैं, ये आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो video को पूरा एंड तक ज़रूर देखें। आगे बढ़ने से पहले video को Like करें और इसी तरह के और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए video को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, Passport का Status चेक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र में आ जाना है और यहाँ पर आने के बाद आपको सर्च करना है Passport. जैसे ही आप Passport लिख करके सर्च करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे ऊपर आपको एक वेबसाइट शो होगी www.passportindia.gov.in। आपको सिंपली इस वेबसाइट पर क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको कुछ इस तरह की एक विंडो शो होगी। आपको क्या करना है, आपको सिंपली इस क्लोज बटन पर क्लिक करके इसे क्लोज कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको Passport का Status चेक करने के लिए एक ऑप्शन मिल जाएगा। ये आप देख सकते हैं ट्रैक एप्लीकेशन Status. आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपको कुछ डिटेल फिल करनी है। यहाँ पर सबसे पहले फ्रेंड्स आपको एप्लीकेशन टाइप सेलेक्ट करना है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर एप्लीकेशन टाइप में आपको ये सिलेक्ट वाला ऑप्शन मिल जाएगा। आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन खुलकर आ जाएंगे। यहाँ पर सबसे ऊपर आपको एक ऑप्शन शो होगा Passport PCC IC GEP। इसमें फ्रेंड्स आपके अगर आपने नया Passport बनवाया है या फिर अपने Passport को रिन्यूअल कराया है या फिर आपने अगर पीसीसी का फॉर्म अप्लाई किया है तो तीनों के लिए ही आपको यही वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसा कि मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको अपनी फाइल नंबर एंटर करना है और इसके नीचे वाले कॉलम में यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर कर देनी है। तो फ्रेंड्स, फाइल नंबर आपको कहाँ मिलेगा ये मैं आपको बता देता हूँ। फ्रेंड्स, जब आप अपना नया Passport अप्लाई करते हैं या फिर अपने Passport को रिन्यूअल कराते हैं तो आपको passport ऑफिस से कुछ इस टाइप का एक फॉर्म मिलता है। इस फॉर्म पर फ्रेंड्स कोने में यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का एक फाइल नंबर लिखा हुआ शो हो जाता है। ये आप देख सकते हैं। आपके फॉर्म में भी इस टाइप का एक फाइल नंबर आपको मिल जाएगा। तो यही फाइल नंबर आपको वहाँ पर फिल कर देना है। तो फ्रेंड्स वो फाइल नंबर आपको यहाँ पर एंटर कर देना है और इसी के नीचे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ भी यहाँ पर एंटर कर देनी है। जैसे कि मैं अपनी फाइल नंबर और डेट ऑफ बर्थ एंटर कर देता हूँ। फाइल नंबर और डेट ऑफ बर्थ एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको ट्रैक Status का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है।
और क्लिक करते ही फ्रेंड्स यहाँ पर आपके सामने आपके Passport का Status शो हो जाएगा। जैसे कि मेरा यहाँ पर Passport डिस्पैच हो चुका है, यहाँ पर आपको Passport नंबर भी शो हो जाएगा और नीचे आपका यहाँ पर ट्रैकिंग नंबर भी शो हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं। आप इंडियन स्पीड पोस्ट की वेबसाइट पर जाकर अपने इस ट्रैकिंग नंबर का यूज़ करके अपने Passport को ट्रैक कर सकते हैं। उसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ कि आप किस तरीके से इंडियन स्पीड पोस्ट की वेबसाइट पर जाकर ट्रैकिंग नंबर का यूज़ करके अपने किसी भी आइटम को ट्रैक कर सकते हैं। अगर आपने मेरा वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा, तो वहां पर जाकर आप मेरा वो वीडियो देख सकते हैं। तो गाइज I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को Like करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें और इसी तरह के और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को Subscribe ज़रूर करें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।